जय हिंद friends, welcome to willziasacademy. One liner series सारे स्टेट पीसीएस के लिए और सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी हमने नवंबर डन कर लिया था, ये October मंथ की Current Affairs है और जो भी और रिमेनिंग होंगे वो सारे लास्ट सिक्स मंथ के वो कंप्लीट हो जाएँगे। जो हमारा कमिटमेंट है सेम तरीके से रहेगा कि आपको वन मिनट्स के अंदर आप एक स्लाइड आप देख लीजिए और जहाँ भी हैं आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। न्यू दिल्ली में आकांक्षी ब्लॉकों के लिए संकल्प सप्ताह कार्यक्रम की शुरुआत कौन चूंकि उस समय का है तो नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया, नरेंद्र मोदी के द्वारा ये किया गया। अब ये जो दूसरा टॉपिक, विश्व हृदय दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है, इस 29 सितंबर है। इससे रिलेटेड एक और, एक और इंफॉर्मेशन है इसमें कि इस ईयर की जो थीम थी वो क्या थी, और वो है यूज हार्ट नो हर्ट। थोड़ी सी इन डिटेल इसको देख लेते हैं। 2000 से इसकी शुरुआत होती है और W H F world heart federation के एसोसिएशन के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। ये डब्ल्यू एच ओ के अंदर ही चलता है। मेनली इस, इसमें टारगेट बनाया गया था कि जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हैं उसको देखते हुए 2025 तक 25% इस तरीके की डिजीज को कर्व करने के लिए इस डे की शुरुआत की गई थी। और इस दिन हम यही बताते हैं कि अवेयरनेस फैलाते हैं कि, कि जो हमारे हार्ट के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से उसे सही रखा जाए, अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस आ रही हैं तो उसके इंडिकेटर्स क्या हैं, कैसे आपको पता चलेगा कि आपके हार्ट में कंसर्न्स क्रिएट हो रहे हैं, कौन सी फिजिकल एक्सरसाइज आपके लिए बेहतर है, ये सारी चीज़ें <clears throat> इसमें यूज होती है। तो आपको दोनों चीज़ें क्लियर हो गई। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दी, और उसका आंसर है फेडरल बैंक। एशियाई खेलों में महिला एकल टेबल टेनिस प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय कौन बनी, और इसका आंसर है मनिका बत्रा। अगला, एशियन गेम्स 2023 में निशानेबाजी के किस इवेंट में भारतीय टीम ने स्वर्ण पदक जीता, और इसका आंसर है 50 मीटर एयर राइफल। बिहार राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा, और इसका आंसर है कैमूर। क्या है आंसर इसका? कैमूर। कैमूर से रिलेटेड देखिए, कैमूर upsc में भी ऑलरेडी पूछा गया क्वेश्चन है। कैमूर रेंज है पूरी और इसी से कैमूर डिस्ट्रिक्ट बनता है, तो ये इससे कनेक्ट करके याद रखिएगा। ये वर्ल्ड हार्ट की जो थीम है, डे की थीम मैंने आपको बता दी। यहाँ हार्ट बना है, ये तो यहाँ हार्ट लिखा हुआ है, लेकिन एक्चुअल में जो थीम लिखी हुई है वहाँ हार्ट बना हुआ है, यूज हार्ट नो हार्ट, ऐसे करके भी आप इसे कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। इंडो लैटिन अमेरिका सांस्कृतिक महोत्सव के चौथे संस्करण का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? और इसका आंसर है न्यू दिल्ली। फिजियोलॉजी या मेडिकल में 2023 का नोबेल जॉइंटली किसको दिया गया? तो कैट, कैटालिन कारियो को और डू विस्मैन को। ऐसे ही फिजिक्स का नोबेल किसको दिया गया जॉइंटली? तो पियरे एगोस्टिनी, फेरेंक क्रूज और एनी एल डुइलर को इनको दिया गया। और एक थ्री स्टार रेटिंग का क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने वित्त फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ का क्या, अ, पूर्वानुमान लगाया है? और इसका आंसर है 6.30। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हो जाता है। इसमें थ्री स्टार के ये पहला क्वेश्चन है, ये रहे, रहेगा, और दूसरा ये थीम विश्व हृदय दिवस की जो थीम है ये सेकंड हो जाएगा, और इसी के साथ ये भी जो टॉपिक है ये रिलेट होगा, डे इसके साथ जोड़ ले देते हैं। मेनली ये दो सबसे इंपॉर्टेंट हैं, और आगे आप इसको एक बार सरसरी निगाह से देख लें, चीजें हो जाएँगी। पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जुड़े रहिए, कंटिन्यू पढ़ाई में लगे रहिए, ज़्यादा समय नहीं लगाना है, अपने फ्लो को मेंटेन रखिए, रिवीजन यहाँ से आपका हो जाएगा और चीज़ें आपकी बनेंगी। Thank you so much, God bless you all.